हमसे पूछा जा रहा है कि ये जो पॉलीगॉन है इस पर हमको रोटेशन का जो ट्रांसलेशन अगर 270 डिग्रीज का अप्लाई करें तो ये कैसी नजर आएगी, यानी कैसा इमेज होगा। तो 270 डिग्रीज ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब एक बात याद रखिए कि जब हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो हम ऐसे सारे एंगल्स को पॉजिटिव लेते हैं और इसका कोई एक पॉइंट सेलेक्ट करके मैं उसको इस ओरिजिन के गिर्द घुमाऊंगा। तो ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन 0 0, ये मैंने इसको घुमाया, ये 90 डिग्रीज, ये 90 डिग्रीज पे घूमा। उसके बाद मैं इसको मजीद घुमाऊंगा तो ये, ये 90 डिग्रीज पे आ गया। अब मैं इसको मजीद 90 डिग्रीज पे घुमाऊंगा तो ये 180 डिग्रीज, मैं दोबारा से बताता हूं, वन, ये पहली पोजीशन थी, ये 90 डिग्रीज पे घूम के यहां आ गया, फिर ये 180 डिग्रीज, और उसके बाद मैं जब इसको मजीद घुमाऊंगा तो ये मजीद 90 डिग्रीज यानी कि 270 डिग्रीज की ट्रांसलेशन, रोटेशनल ट्रांसलेशन पे अप्लाई हो गई। ये लीजिए जनाब, अब आप ये देखिए ये ट्रांसफॉर्मेशन है, इस, इसको हमें ब्लू सॉलिड शेप को शिफ्ट करना है डॉटेड ऑरेंज शेप पे। किस तरह से करेंगे हम इसको एक बार फिर आप गौर कीजिए, तो हम इसको अप्लाई करेंगे रोटेशन का तरीका कि हम इसको किस तरह से कितने एंगल पे रोटेट करेंगे, और इसके लिए हम कोई ऐसा पॉइंट सेलेक्ट करेंगे ब्लू सॉलिड शेप का जिसको हम ज्यादा आसानी से रोटेट कर सकेंगे। और गौर कीजिए तो ये जो ये कोना सा जो निकला हुआ है ये ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं कि ये, अ, माइनस फोर और फोर पर है, जबकि दूसरा वाला जो है वो माइनस फोर माइनस फोर पर है, यानी कि इसके बिल्कुल उलट, यानी कि 180 डिग्रीज के एंगल पर है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, इसको शिफ्ट करने के लिए हम इसे रोटेट कराएंगे 180 डिग्रीज पे, तो ये शिफ्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब। एक प्रॉब्लम और देखते हैं जल्दी से। एक बार फिर हमसे कहा जा रहा है कि इसको जो है हमें अगर हम इसको 270 डिग्रीज पे घुमाएंगे, T two, two, T two twenty, two seventy होगा, रोटेट कराएंगे तो ये किस तरह की होगी। एक बार फिर हम इसमें वही पॉइंट सेलेक्ट करेंगे जिसको घुमाना में ज्यादा आसान हो। ये पॉइंट थोड़ा सा लेफ्ट पे निकला, मेरा ख्याल है ये पॉइंट जो है ये बिल्कुल एक्सेस पे बैठा हुआ है, तो इसको घुमाने में ज्यादा सहूलत रहेगी। तो ये 90 डिग्रीज काउंटर क्लॉकवाइज में पॉजिटिव यानी 180, और ये आ गया 270 डिग्रीज। ये जनाब हमारा जवाब दुरुस्त है।